का, है ना। देखो सबसे ऊपर देखो आप क्या है, मोटे मोटे तौर पर मेरे साथ ध्यान दीजिएगा। आपने अपने तरफ से हजार बार मैप को पढ़ा होगा, वो मेरे लिए मैटर नहीं करता है, है ना। पढ़ा है बहुत अच्छी बात है, एक बार टीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ के देखिए मैप पढ़ते कैसे हैं। <clears throat> ठीक है, अब ध्यान से देखिए आप लोग। सबसे पहले अगर हम लोग ऊपर के ऊपर से स्टार्ट करें और नीचे की तरफ में जाएंगे, बहुत सारी चीजें आज जानने को मिलेंगी, बस फोकस करके देखते रहिएगा, है ना। यहाँ पे क्या है, लद्दाख है, है ना। पहले आप लोगों को पता है कि ये पूरा ही हम लोग जम्मू कश्मीर में शामिल करते थे, है ना। अब जो है हम लोगों ने इसको दो रूपों में बांट दिया है, जम्मू कश्मीर की यूनियन टेरिटरी और ये लद्दाख की यूनियन टेरिटरी, है ना। ध्यान से सब लोग फोकस करेंगे। तो ये जो यूनियन टेरिटरी, अभी आपको पता है कि जम्मू कश्मीर जो है उसमें इलेक्शन भी हुए हैं, तो वो यूनियन टेरिटरी अभी राज्यहुड का दर्जा उसको नहीं मिला है, है ना। तो उसमें भी इलेक्शन हो सकते हैं, जैसे दिल्ली यूनियन टेरिटरी में इलेक्शन हो सकते हैं, वैसे उस तरह से उसमें भी करवाए गए हैं, है ना। आज उनके जो सीएम हैं उमर अब्दुल्ला, उन्होंने शपथ भी ले ली है। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें, देखो ध्यान से देखो, ये है पूरा लद्दाख का मैप, ठीक है, और इसकी कैपिटल है लेह। सबसे पहले नजर रखेंगे कि यहाँ पे एक बड़ा सा मैप है, इसको बोलते हैं हम लोग लद्दाख, ठीक है, और ये है जम्मू कश्मीर वाला सेगमेंट, ठीक है। ये पूरा अगर क्षेत्र देखेंगे तो आपको भारत के अंदर दिखेगा। अभी हम लोग देखेंगे पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर वाला भी सेक्टर, पर पहले आप इसको यहां से देखो, मोटे मोटे तौर पर आप देखो, एक कैपिटल है यहाँ पे लेह, फिर यहाँ पे अगर आप देखोगे ये आपको जम्मू कश्मीर दिखेगा। इसकी दो कैपिटल है, एक तो श्रीनगर है पर एक है जम्मू जम्मू, ठीक है। तो दोनों सेगमेंट अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ये है श्रीनगर और यहाँ पे है जम्मू। मोटे तौर पर तीन कैपिटल आपको जीवन में कभी नहीं भूलनी चाहिए। यहाँ पे आप इस तरह से याद भी रख सकते हो कि एक जो है लेह यहाँ पे है और उसके ही सामने मतलब थोड़ा सा नीचे के स्तर पर, इनका ना एकदम आपको डायरेक्शन भी बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए। यहाँ के स्तर पर आपको देखेगा जो श्रीनगर है और उसके नीचे आपको देखने को मिलेगा जम्मू। <coughs> अगर मैं इनका मैप बनाऊं तो ये इस तरीके से बनेगा, ठीक है। मोटे मोटे तौर पर आपको ये याद रखने की जरूरत है कि यहाँ पे तीन कैपिटल है, लेह यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है, और यहाँ पे श्रीनगर देखने को मिल रहा है और यहाँ पे जम्मू देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये तीन इस तरीके से एक त्रिभुज टाइप का आपको आइडिया रखना है। अगर मान लो कभी भी सवाल किस तरीके से पूछे, बहुत पूछता है इस क्षेत्र को लेकर सवाल, अभी मैं आपको और सारे एरिया भी दिखाऊंगा। फिर अगर हम लोग यहाँ पे देखें, है ना, अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो लद्दाख जो है, अगर इसकी बाउंड्री देखें, यहां से स्टार्ट होता है ये, और ये ऐसे होते होते ये ऐसे यहां तक आ जाता है, ठीक है। इधर हम लोग देखेंगे तो ये चीन है, तिब्बत वाला सेगमेंट है। इधर हम लोग देखेंगे तो ये अफगानिस्तान है, यहाँ पे ताजिकिस्तान वाला है, ये पाकिस्तान है, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो ये चाइना के साथ बॉर्डर साझा कर रहा है, है ना। लद्दाख वाला सेगमेंट अगर हम लोग देखें तो इधर पाकिस्तान भी दिख जाएगा आपको।
अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें नीचे, है ना, यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो इसका मतलब लद्दाख स्टेट के पॉइंट ऑफ व्यू से किसके किसके साथ जो है बॉर्डर साझा कर रहा है, हिमाचल के साथ और जम्मू कश्मीर के साथ। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे आओ फिर आप। अब नीचे जब हम लोग आते हैं तो ये हमारा इतना सेगमेंट अगर हम लोग निकाल दें तो ये हमारा कश्मीर का सेगमेंट है, और नीचे यहाँ से इस तरीके से अगर आप देखोगे तो ये आपको हिमाचल प्रदेश दिख रहा है, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है कि ऊपर दोनों में से कौन ऊपर है, उत्तराखंड ऊपर है या हिमाचल प्रदेश ऊपर है। मान लो अगर आपको नहीं पता हो, अगर आपको पता है बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ से याद रखो, यहाँ पे इसकी शिमला कैपिटल आती है। तो हिमाचल प्रदेश को अगर हम ऊपर से लेकर नीचे की तरफ आते हैं तो उसकी कैपिटल अगर हमारे दिमाग में मोटे तौर पर ना रहे, अब एकदम पिक्चर बन जानी चाहिए ये इस तरीके से, फिर दोबारा नहीं पढ़ाने वाला हूं मैं, मतलब इस मैप को हम दोबारा इस तरीके से नहीं पढ़ने वाले, बहुत ध्यान से देखो आप लोग। लेह वाला सेगमेंट हमने देखा, फिर श्रीनगर हमने यहाँ पे देखा, फिर हमने जम्मू यहाँ पे देखा, यहाँ पे लेह देखा। अगर हम लोग जम्मू से देखें, अगर हम लोग जम्मू से देखें तो यहाँ से इस तरीके से कैपिटल बन रही है जिसको हम लोग शिमला के तौर पर देख रहे हैं। यहाँ अगर हम लोग कैपिटल के फॉर्म में ही चलना सीखें तो, तो यहाँ से शिमला है और नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे पंजाब आपको देखने को मिलेगा, है ना। और शिमला से ही थोड़ा सा अगर बहुत लोगों को पता है कि यहाँ पे चंडीगढ़ जो है इसके बगल में ही है, ठीक है। तो ये पंजाब की कैपिटल हो गई, ये यहाँ पे शिमला है और ये यहाँ पे चंडीगढ़ है, ठीक है। अब इसका मतलब यहाँ पे भी एक ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है। तो हम लोग लेह से निकले थे, हमने हमने श्रीनगर को देखा, हमने जम्मू को देखा, जम्मू से यहाँ से अगर देखें तो हम लोग शिमला को देख रहे हैं और शिमला से यहाँ हम लोग चंडीगढ़ को देख रहे हैं। तो मोटे तौर पर अगर आप देखेंगे, मैं इसको फिर से थोड़ा सा एक बार साफ कर देता हूं ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ में आए कहां कहां पे कौन कौन सी कैपिटल है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे लेह था, यहाँ पे जम्मू था, यहाँ पे यहाँ पे श्रीनगर था, यहाँ पे जम्मू था और यहाँ पे शिमला है और यहाँ पे चंडीगढ़ है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर हम लोग नीचे की तरफ अगर आते हैं तो इनके दोनों के साथ नीचे की तरफ थोड़ा सा यहाँ पे जहां पे उत्तर प्रदेश का बॉर्डर आ रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको देहरादून दिखेगा, ठीक है। तो इन तीनों के बीच में भी एक ट्रायंगल टाइप का बन रहा है, इन तीनों के बीच में भी एक ट्रायंगल टाइप का बन रहा है, ठीक है। तो शिमला यहाँ पे होगा, शिमला होगा, फिर यहाँ पे बगल में चंडीगढ़ होगा और इन दोनों के यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा देहरादून, ठीक है। तो शिमला, चंडीगढ़ और देहरादून, ठीक है। थोड़ी सी लोकेशंस आप लोगों के दिमाग में एक बार बैठ जाएं, जल्दी जल्दी हम लोग इसको देख रहे हैं, ठीक है। फिर यहां से अगर हम लोग इन दोनों के बीच का सेगमेंट देखेंगे तब हम लोग यहाँ पे देखेंगे दिल्ली आ रहा है, ठीक है। इवन आप बहुत सारे लोगों के दिमाग में आ रहा होगा सर हरियाणा कहाँ रह गया, हरियाणा की कैपिटल कहाँ है, चंडीगढ़ दोनों की कैपिटल है, है ना, पंजाब और हरियाणा दोनों की कैपिटल है चंडीगढ़, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम लोग दिल्ली की जो कैपिटल है न्यू दिल्ली वाला सेगमेंट वो वहां पे देखना है। तो इसका मतलब इन दोनों के बीच में आपको कहीं ना कहीं पे दिख रहा है। अब मैं अगर आपको थोड़ा सा दिखाऊं, यहाँ पे देखना, यहां से अगर आप लोग देखोगे तो अगर हम लोग लेह से लेह से चलते हैं, लेह से चलते हैं अगर हम लोग, एक सेकेंड, तो आपको मोटे तौर पर अगर आप देखोगे तो आपको देशांतरीय तौर पर निकट दिख रहे हैं ये कौन कौन से स्टेट, थोड़ा सा देखो एक सेकंड। अगर आप देखोगे मोटे तौर पर तो लेह के बगल में एक तो आपको शिमला दिख रहा है, लेह के बगल में अगर पूछे वो देशांतरी रूप पूछा था, दिल्ली का देशांतर पूछा था बेंगलोर के साथ, इस तरीके से कौन सा जो है देशांतरीय रूप से दिल्ली के सबसे निकट है, तो बेंगलोर वाला आंसर था यहाँ पे। तो आप लोग यहाँ पे देखो, अगर मैं आपको लेह की बात करूं, अगर हम लोग लेह से चलते हैं तो हम लोग थोड़ा सा शिमला के पूर्व से निकलेंगे। लेह से अगर हम लोग नीचे की तरफ चलें तो हम लोग शिमला से पूर्व से निकलेंगे और नीचे की तरफ आते आते हम लोग देखते हैं मोटे तौर पर लगभग लगभग दिल्ली के सेम देशांतर पर देख रहे हैं हम लोग, बहुत छोटा माइन्यूट सा फर्क होगा। तो लेह अगर ऊपर है, मान लो लेह अगर ऊपर है तो उसी के लगभग लगभग आसपास के सेगमेंट में आप देखोगे तो आपको दिल्ली का सेगमेंट देखने को मिलेगा। ठीक है, तो यहां पर हम लोग फिर से एक बार जल्दी से कैपिटल्स को देखेंगे। यहाँ पे लेह है, यहाँ पे श्रीनगर है, यहाँ पे जम्मू है, यहाँ पे शिमला है, यहाँ पे चंडीगढ़ है, और ये इन दोनों की कैपिटल है, चंडीगढ़ पंजाब की भी और हरियाणा की भी। और फिर यहाँ पे देखेंगे इन तीनों के बीच में मैंने बताया था कि एक ट्रायंगल बन रहा है और ये यहाँ पे आपको देहरादून देखने को मिलेगा। फिर इन्हीं के बीच में आपको दिल्ली देखने को मिल रही है। ठीक है, तो हम लोगों ने लगभग लगभग उत्तर वाला जो है सेगमेंट इसकी कैपिटल्स को देखा है। अब दिल्ली से कई लोगों के दिमाग में रहता है क्या लखनऊ नीचे पड़ता है या ऊपर, तो यहाँ पे देखो आप इस तरीके से लखनऊ पड़ रहा है, इस तरीके से लखनऊ पड़ रहा है और इसी तरीके से जयपुर पड़ रहा है। तो एक ट्रायंगल यहां लोग पे बन गया, क्या बन गया यहाँ पे, कभी नहीं भूलोगे इस तरीके से याद रखोगे तो। एक ट्रायंगल यहाँ पे बन रहा है, एक दिल्ली है यहाँ पे, यहाँ पे राजस्थान वाली जयपुर है कैपिटल, और यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा है लखनऊ वाला सेगमेंट। ठीक है, तो यहाँ पे भी एक ट्रायंगल बनता हुआ आप लोगों को दिख रहा है। ठीक है, तो हम लोग कहां तक पहुंच चुके हैं, राजस्थान तक पहुंच लिए हम लोग, उत्तर उत्तर प्रदेश को भी देख चुके हैं। अब अगर हम लोग नीचे की तरफ थोड़ा सा देखें, <clears throat> ठीक है, नीचे की तरफ अगर हम लोग देखें तो जयपुर से इस तरफ से यहाँ पे गांधीनगर दिख रहा है। तो दिमाग में रहना चाहिए कि गुजरात की जो कैपिटल है ना वो कहीं ना कहीं पे थोड़े से नॉर्थ वाले सेगमेंट में देखने को मिल रही है। गुजरात की जो कैपिटल है वो थोड़ा सा उत्तर वाले सेगमेंट में आपको देखने को मिल रही है यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पे देखने को मिल रही है, आपके दिमाग में ना चीजें क्लियर होनी चाहिए, उससे ना सवाल होना बहुत आसान हो जाता है। तो यहां से अगर हम लोग चले तो ये यहाँ पे है जयपुर, और ये इस डायरेक्शन में है जयपुर और गांधीनगर। फिर यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको भोपाल देखने को मिल रहा है, तो गांधीनगर से भोपाल एक ट्रायंगल यहाँ पे बन गया, एक ट्रायंगल यहाँ पे बन गया है।
और अगर मैं आप लोगों को इन तीनों की कैपिटल बताऊं, जयपुर में और इधर लखनऊ और इधर भोपाल, तो एक ट्रायंगल आप लोगों का यहाँ पे बन रहा है, एक ट्रायंगल इस तरीके से बन रहा है, ठीक है। तो अब देखो कैपिटल कैसे कौन भूल सकता है। यहाँ पे आपको जयपुर दिख रहा है, यहाँ पे आपको गांधीनगर दिख रहा है, यहाँ पे आपको भोपाल दिख रहा है, यहाँ पे आपको लखनऊ दिख रहा है। इनके बीच में एक ट्रायंगल है, इनके बीच में एक ट्रायंगल है और इनके बीच में एक ट्रायंगल है। फिर से साफ करके दिखा रहा हूं आपको, ध्यान से देखो, इसको टिप्स पे कर लेना है हम लोगों को मैप को, ठीक है। तो हम लोग दिल्ली से चले थे, हमने कहा क्या हमारे दिमाग में अगर कंफ्यूजन आ रहा है, क्या लखनऊ दिल्ली से ऊपर है या नीचे है, अगर हमारे दिमाग में इस तरीके से आ रहा है, तुरंत आपके दिमाग में आना चाहिए था कि सर ने बताया था कि नई दिल्ली से इस तरफ से जाता है, क्योंकि ट्रायंगल कभी ऐसे नहीं बनेगा, इस तरीके से बनेगा, है ना। तो यहाँ पे लखनऊ आ गया और यहाँ पे इसी के आसपास दिल्ली दिख रहा है, तो इस तरह का एक ट्रायंगल बन गया है, इस तरीके का एक ट्रायंगल बन गया है। अच्छा, एक चीज और देख लेंगे अभी पहले, पर चलो इतना ही कर लो क्योंकि फिर ज्यादा कंफ्यूजन हो जाएगा। फिर हमने देखा कि लखनऊ से, क्योंकि हम लोग राजस्थान तक आ चुके हैं, तो नीचे की तरफ अगर उतरेंगे तो हमें कहाँ जाना है, गुजरात की तरफ जाना है। तो अगर यहाँ से देखें, हम जयपुर से देखें तो गुजरात की तरफ अगर हमें जाना है तो कहाँ से ऐसे जा रहे हैं, है ना, जयपुर और गांधीनगर। तो ये वाला एक सेगमेंट। फिर हमें पता होना चाहिए कि जो लगभग लगभग पूरा तो नहीं बट हाँ कुछ हद तक सेंटर में आपको भोपाल दिख रहा है। यहाँ पे वैसे सेंटर बनना चाहिए बट कुछ हद तक एमपी के बस थोड़ा सा इस तरफ से एक अगर हम जा रहे हैं, यहाँ पे एक ट्रायंगल ये वाला बन गया है, एक ट्रायंगल ये वाला बन गया है। कौन कौन सा ट्रायंगल, जयपुर, गांधीनगर और भोपाल के बीच में, जयपुर, गांधीनगर और भोपाल के बीच में। अगर हम लोग इस ट्रायंगल की बात करें, है ना, तो ये किस किस के बीच में है, जयपुर, लखनऊ और भोपाल के बीच में। एक बार जल्दी से बताएंगे कितने लोगों को ये ट्रायंगल समझ में आ रहे हैं भाई, एक बार जल्दी से शाबाश कमेंट में। अगर तो ऐसे आ रहा है तो ठीक है, नहीं तो फिर सीधा पिक्चर दिखाऊं मैं आपको, फिर ट्रायंगल रहने देते हैं। अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो मेरे को बता दो। अभिषेक कह रहे हैं इंटरेस्टिंग, क्लियर है, चलो अच्छी बात है भाई, सबको क्लियर होना चाहिए भाई, बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए। चलो चलो बहुत अच्छी बात है, गुड, ठीक है ठीक है। तो कई बार क्या होता है ना, हर, हर टेक्निक अलग अलग होती है, तो मेरे हिसाब से तो ये बेटर है। चलो भाई सबको समझ में आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, गुड। अब ध्यान दोगे आप लोग, हम लोगों ने ये देख लिया है कि यहाँ पे तीन ट्रायंगल बन चुके हैं, तो हमने पूरा ये वाला सेगमेंट सारा कवर कर लिया है हम लोगों ने। यहाँ वाला आप सोच के देखो, वैसे ना कैपिटल आपको कभी याद नहीं होगी, बट अगर आप इसको ना जैसे मैंने आपको बताया है अभी, अगर इस तरीके से आप रिकॉल कर लोगे बार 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 चार पांच बार ना, ये कभी भी जीवन में भूलेगा नहीं आपको। एकदम टिप्स पे, मतलब हमारे दिमाग में ना भारत का नक्शा छप जाना चाहिए, है ना। बहुत अच्छे से सवाल डील होते हैं, तीन चार सवाल आते हैं मैपिंग के और जाते ही सही कर दोगे। फिर यहां से देखो, अगर आप, हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे देखें, ठीक है, अगर हम लोग नीचे की तरफ आए तो आपको पता है दादरा और नगर हवेली और दमन दीव को एक कर दिया है, है ना। तो अगर हम मोटे तौर पर सिर्फ दमन को देखें, अगर हम लोग मोटे तौर पर देखें तो यहाँ पे दमन दिख रहा है आपको, तो एक ट्रायंगल इसके बीच में बन गया, ठीक है, एक ट्रायंगल इसके बीच में बन गया। तो गांधीनगर और दमन और भोपाल के बीच में भी एक ट्रायंगल बन रहा है। गांधीनगर, दमन और भोपाल के बीच में, गांधीनगर, दमन और भोपाल के बीच में भी एक ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है। तो आप लोगों को इसको बहुत अच्छे से याद रखना है। फिर अगर हम लोग नीचे की तरफ आए, अगर हम लोग नीचे की तरफ आए तो आपको देखना है कि ये यहाँ पे है मुंबई। एक ना बहुत सारे बच्चों को डाउट रहता है कि गोवा ऊपर है कि मुंबई ऊपर है, है ना। तो यहाँ पे है गोवा, मतलब मुंबई के कंपैरेटिवली गोवा काफी नीचे है। मुंबई के कंपैरेटिवली ना गोवा काफी, कई लोग यहाँ पे कंफ्यूज आते हैं, मुंबई यहाँ पे है गोवा यहाँ पे नहीं, नहीं मैं फिर से दिखाऊंगा आपको, बहुत अच्छे से हमें देखना है इसको। देखो मुंबई काफी ऊपर है, मुंबई जो है वो काफी ऊपर आपको देखने को मिल रहा है। और महाराष्ट्र का अगर हम लोग तटीय क्षेत्र देखें तो उसके लगभग लगभग सेंटर में दिख रहा है, लगभग लगभग कहाँ दिख रहा है, सेंटर के फॉर्म में। तो यहां से अगर हम लोग गोवा को देखें, है ना, और गोवा की ये कैपिटल है, इसको पणजी बोलते हैं, पणजी, है ना, कई पणजी भी कहते हैं, कई पणजी भी कहते हैं, जो भी। तो यहां से अगर आप इसको देखोगे तो ये आपको काफी दूर देखने को मिल रहा है। चलो, एक यहाँ पे मुंबई, एक यहाँ पे गोवा। अब अगर हम लोग देखें तेलंगाना वाला सेगमेंट, तो एक ट्रायंगल आपका यहाँ पे बन गया, ठीक है। तेलंगाना की कैपिटल है हैदराबाद, तो एक ट्रायंगल का कहाँ पे बन जा रहा है, यहाँ पे बन जा रहा है। फिर से दोहरा रहे हैं, फिर से देखना ध्यान से, फिर से देखना। हम लोगों ने मुंबई और गोवा तो बहुत अच्छे से देख लिया कि मुंबई वाला सेगमेंट जो है वो अब अगर कभी भी दिमाग में ना आए ना तो ये सोचिएगा कि जो महाराष्ट्र है उसका तट अगर हम जाएं, तट की तरफ जाएं, और तट की तरफ जाने के बाद ऊपर की तरफ मतलब लगभग सेंटर में, सेंटर से थोड़ा सा ऊपर हम लोगों को मुंबई देखने को मिल रहा है, सेंटर से थोड़ा ऊपर मुंबई देखने को मिल रहा है। और नीचे की तरफ अगर हम आए तो गोवा का ये सेगमेंट है, ये पूरा स्टेट गोवा है, और इसके लगभग ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ क्या है, पणजी, इसके ऊपर की तरफ पणजी, ठीक है। अब ये हो गया, इसका मतलब ये जो दो बड़े बड़े स्टेट हैं, अगर मान लो हम लोग अभी कर्नाटक छोड़ दो, अगर गोवा और हम लोग महाराष्ट्र को देखें तो यहाँ पे हमें कोई सेगमेंट एक कैपिटल नहीं मिल रहा है, दोनों की कैपिटल इस तरफ देखने को मिल रही है। तो इधर फिर किसकी कैपिटल आएगी, इसके आसपास में सिर्फ तेलंगाना की कैपिटल देखने को मिल रही है। इसके आसपास आपको सिर्फ तेलंगाना की, पहले पूरा ये आंध्र प्रदेश वाला सेगमेंट था, बट अब क्या है, तेलंगाना बन चुका है। तो तेलंगाना की कैपिटल है हैदराबाद, यहां से एक ट्रायंगल और बन गया है। तो अगर आपको जीवन में कभी ये भूले कि हैदराबाद की लोकेशन मोटे मोटे तौर पर कहां पर बैठ रही, तो इन दोनों के बीच में बैठ रही, किसके किसके, मुंबई के और गोवा के बीच में। हैदराबाद की अगर कैपिटल कहां पे बैठ रही, इन दोनों के बीच में बैठ रही, किसके किसके बीच में, मुंबई पे और आपका जो पणजी है, और इधर आपका हैदराबाद। अब जीवन में नहीं भूलोगे, इसका लोकेशन देखो आप, इस तरीके से जा रहा है, ठीक है, इसका लोकेशन देखो इस तरीके से जा रहा है, ठीक है। तो यहां पे भी हम लोगों ने एक ट्रायंगल देख लिया। अब जल्दी से और देखते हैं।
ठीक है, इसको भी ट्रायंगल का अब यहीं पे रहने देते हैं। ठीक है, अगर हम लोग यहाँ का देखें <clears throat> नीचे, चलो अभी एक बार पूरा नीचे ही देख लो। तो अब अब देखो हम लोगों को देखना है, ये है हमारा बेंगलोर, यह है हमारा बेंगलोर। तो यहाँ से हम लोग पणजी से गए बेंगलोर, ये एक ट्रायंगल यहाँ पे बन गया। तो किसके किसमें यहाँ पे बना है ट्रायंगल? तो नीचे अगर हम लोग देखें, यहाँ पे, यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो हमारा एक ट्रायंगल बन रहा है जिसके नीचे हम लोग बेंगलोर की तरफ देख रहे हैं। तेलंगाना के बाद हम लोग जा रहे हैं बेंगलोर की तरफ, तेलंगाना के साथ हम लोग जा रहे हैं बेंगलोर की तरफ। तो हम लोगों ने चार कैपिटल्स देखी हैं अभी। एक यहाँ पे हमने मुंबई देखी, एक यहाँ पे हमने पणजी देखी, और पणजी से थोड़ा नीचे की तरफ है बेंगलोर। पणजी से थोड़ा यहाँ पे फिर से साफ कर रहे हैं, ध्यान से देखिएगा, पणजी से, पणजी से थोड़ा नीचे की तरफ है बेंगलोर। यहाँ से देखो इस तरीके से है। तो बेंगलोर अगर भूल रहा हो तो याद रखिएगा पणजी से इस तरफ जाना है, हमें पणजी से इस तरफ से जाना है। एक हमारा ट्रायंगल ये था, यहाँ पे हमने बनाया, और एक हम लोग ट्रायंगल यहाँ पे बना रहे हैं। ठीक है, तो कौन कौन सा इसमें कौन कौन आएगा? एक तो हैदराबाद आ रहा है, एक हमारा पणजी आ रहा है, एक हमारा बेंगलोर आ रहा है। हैदराबाद और पणजी और बेंगलोर। अगर मैं आपको ये बात कहूं, अगर मैं ये कहूं आपको, एक सेकंड देखिएगा, क्या इन दोनों में कौन सा इधर है? तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको हैदराबाद इस तरफ दिख रहा है, लेकिन बेंगलोर थोड़ा सा इधर दिख रहा है। हैदराबाद इस तरफ दिख रहा है और बेंगलोर थोड़ा सा इधर दिख रहा है। ठीक है, और गोवा और तेलंगाना, इनके अगर हम लोग एग्जैक्ट लोकेशन याद रखें कि पणजी कहाँ पे है, तो पणजी इन दोनों के लगभग लगभग बीच से गुजर जाता है। किसके किसके बीच से? तेलंगाना और बेंगलोर के बीच से, इन दोनों के बीच से गुजर जा रहा है। ठीक है, तो हम लोगों ने यहाँ पे कुछ चीजें देखी, एक बार फिर से देख लो। अब अगर हम लोग यहाँ पे देखें, यहाँ पे ये थोड़ा सा इसको एक अलग ट्रायंगल के तौर पर हम लोग देख लेंगे। ये वाला जो है हमारा, ये वाला सेगमेंट जो है छत्तीसगढ़ रायपुर वाला, तो इसको हम लोग इस तरीके से देख सकते हैं। ये रायपुर है, ये अमरावती है, ये भुवनेश्वर है। इसको देखो आप, ये रायपुर है, ये अमरावती है, ये भुवनेश्वर है। फिर से पहले ध्यान से मैप देखो आप। अगर मैं आपको ये कहूं, पहले ये वाला तो मत, ये तो नहीं भूल जाओगे, पहले इसको, इसी को देखो, दोबारा देखो। ये यहाँ पे मुंबई है और हमने कहा था पणजी नीचे है, है ना, मुंबई और दोनों साइड साइड में यहाँ पे है। तो हम लोगों ने एक ट्रायंगल बनाया था और इनके बीच में रखा था हम लोगों ने हैदराबाद को। ये ट्रायंगल हमारा पूरा हो गया था। फिर एक ट्रायंगल हम लोगों ने बनाया था इसी के साथ बेंगलोर को लेके, ठीक है, एक इसी के साथ हम लोगों ने बनाया था बेंगलोर को लेके। अब मैं ये सोच रहा हूं कि अगर आप चाहो तो इसको भी एक ट्रायंगल के तौर पर बना सकते हो। ये वाला भी एक ट्रायंगल बन रहा है, ये वाला भी एक ट्रायंगल बन रहा है। यहाँ पे देखो, इन दोनों के बीच में है अमरावती। अगर हम लोग, अगर हम लोग तेलंगाना की कैपिटल से अमरावती की तरफ जाएं तो वो इस तरह का डायरेक्शन बनता है, वो इस तरह का डायरेक्शन बनता है। ठीक है, तो इस तरह का डायरेक्शन बन रहा है तो हम लोग यहाँ पे भी एक ट्रायंगल बना सकते हैं, हम लोग यहाँ पे भी एक ट्रायंगल बना सकते हैं। और दूसरा एक ट्रायंगल।